दोस्तों, आपने कभी न कभी रेलवे स्टेशन पर फ्री में मिलने वाले इंटरनेट का यूज़ तो किया ही होगा, पर कभी आपने सोचा है कि रेलवे के पास इतना सारा फ्री का इंटरनेट कहाँ से आता है जो सब पैसेंजर्स को फ्री में इंटरनेट देता है? तो चलिए आज की वीडियो में हम जानेंगे कि रेलवे के पास इतना सारा फ्री का इंटरनेट कहाँ से आता है। दोस्तों, इस बात को समझने के लिए सबसे पहले जानना होगा कि इंटरनेट काम कैसे करता है। आपको यह जानकर आश्चर्य होगा कि पूरी दुनिया का 99% इंटरनेट केबल के माध्यम से चलता है। जी हाँ फ्रेंड्स, यह एक तरह का ऑप्टिकल फाइबर वायर होता है जिसके माध्यम से दुनिया के सभी देशों को आपस में वायर से जोड़ दिया गया है। इस वायर को समुद्र के रास्ते सभी देशों को जोड़ा गया है, इसीलिए इसे सबमरीन केबल कहते हैं। दोस्तों, इन सबमरीन केबल को बिछाने का काम बड़ी-बड़ी कंपनियों द्वारा किया जाता है, जिसे टायर वन कंपनी के नाम से जाना जाता है, और यह वायर सभी देशों के समुद्र के किनारे बसे प्रमुख शहरों तक लाया गया है। दोस्तों, इसी प्रकार इंटरनेट भारत के भी प्रमुख शहरों तक लाया गया है और इन महत्वपूर्ण शहरों से भारत के विभिन्न शहरों तक वायर बिछाया गया है। इन प्रमुख शहरों से देश के आम शहरों तक वायर बिछाने का काम भारत में टेलीकॉम कंपनियों के द्वारा किया गया है, जिसे टायर टू कंपनी के नाम से जाना जाता है, जैसे बी एस एन एल हो गया, जियो, एयरटेल। दोस्तों, टायर वन कंपनी द्वारा बिछाए गए वायर को टायर टू कंपनी के सबमरीन वायर से जोड़ दिया गया है, जिससे पूरी दुनिया में इंटरनेट का आदान प्रदान होता रहता है। तो दोस्तों, अब आते हैं अपने मेन टॉपिक पर कि रेलवे फ्री में इंटरनेट कैसे प्रोवाइड करता है। तो चलिए इसके लिए एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए आपके पास दो कंप्यूटर है और दोनों कंप्यूटर में से आपको फाइल या डेटा ट्रांसफ़र करना है, तो आप कैसे करेंगे? दोस्तों, अगर ब्लूटूथ या वाईफाई से करेंगे तो आपको इसमें ज़्यादा समय लगेगा, लेकिन अगर आप दोनों कंप्यूटर को आपस में जोड़ देते हैं तो कुछ ही मिनटों में फाइल्स या डेटा ट्रांसफ़र हो जाएंगे। तो दोस्तों, सेम प्रोसेस में जब देश के आम शहरों में बिछे वायर को सबमरीन केबल से जोड़ा गया है और यह केबल पूरी दुनिया के शहरों से जुड़ी है, तो आप कोई भी डाटा कहीं से भी फ्री में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, आपको जानकर ये आश्चर्य होगा कि दुनिया के किसी भी सर्वर का डाटा फ्री में भेजा या लिया जा सकता है। तो दोस्तों, इसका मतलब यह है कि इंटरनेट का कोई पैसा नहीं लगता है, यह पूरी तरह से फ्री है। दोस्तों, अब आप सोचेंगे कि अगर इंटरनेट फ्री है तो फिर हमसे पैसा क्यों लिया जाता है? तो इसका जवाब यह है कि टायर वन कंपनी ने अपने पैसे लगाकर जो सबमरीन केबल बिछाई है उसके लिए वो टायर टू कंपनी से पैसे लेती है, और सेम उसी तरह टायर टू कंपनी ने जो अपने पैसे लगाकर वायर बिछाया है और उसके लिए उसको टायर वन कंपनी को पैसे देने पड़ते हैं। दोस्तों इसीलिए टायर टू कंपनी अपनी इस सर्विस के लिए हम लोगों से पैसे लेती है। दोस्तों अब बात करते हैं कि रेलवे या इंटरनेट सर्विस फ्री में क्यों दे रहा है। इंडियन रेलवे ने अपनी पहुंच और कम्युनिकेशन को बढ़ाने के लिए सितंबर 2000 में रेलटेल नाम की एक सरकारी पीएसयू कंपनी की शुरुआत की थी, जिसके द्वारा पूरे भारत में high speed optical fibre wire बिछाया गया। दोस्तों जब भारतीय रेलवे के पास खुद का ऑप्टिकल फाइबर वायर बिछा हुआ था तो पैसे केवल टायर वन कंपनी को ही देने थे, इसीलिए रेलवे ने गूगल से एक समझौता किया और गूगल ने अपनी उच्च तकनीक लगाकर एक सुरक्षित वाईफाई हॉटस्पॉट बनाया, जिसका रेंज केवल रेलवे स्टेशन तक ही रखा गया। फिर बाद में रेलवे ने यह निर्णय लिया कि क्यों ना यह सर्विस आम लोगों को भी दे जाए। तो दोस्तों प्रेजेंट टाइम में यह केवल करीब पैंतालीस हज़ार किलोमीटर तक फैला हुआ है और लगभग पाँच हज़ार रेलवे स्टेशनों को हाई स्पीड इंटरनेट प्रदान कर रहा है। दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि अब आप समझ गए होंगे कि इंटरनेट कैसे चलता है और रेलवे के पास इतना फ्री का इंटरनेट कहाँ से आता है। दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर कर बेल आइकन को ज़रूर से प्रेस कर दीजिए। रेलवे से जुड़ी ऐसी इंटरेस्टिंग वीडियो के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टा आईडी है राहुल रेल जर्नी, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो मिलते हैं फिर किसी नए वीडियो में नए टॉपिक पर, तब तक के लिए नमस्कार। Thanks for watching.